हेलो दोस्तों, saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं suji से बहुत ही tasty और healthy nasta.
तो चलिए आज की बहुत ही tasty और easy सी recipe बनाना शुरू करते हैं।
तो देखिए, मैंने यहाँ पर ये ब्रोकली ली है और इधर मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च ली है, थोड़ी सी मटर ली हुई है, एक बड़ा प्याज लिया है। तो इन सबको मैंने यहाँ पर काट लिया है, एक टमाटर लिया है। तो इधर मैंने नॉन स्टिक की कढ़ाई ले ली है, आप चाहे तो लोहे की, एल्युमिनियम की, जो भी अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। एक गिलास पानी डाला है, पानी में थोड़ा सा नमक डाला है हमने यहाँ पर और गैस को लो टू मीडियम रखा हुआ है यहाँ पर। तो देखिए, अब यहाँ पर करीबन एक बड़ा चम्मच हमने ऑयल ले लिया है पानी में, पानी को उबल उबलने देंगे। तो देखिए पानी उबल चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे suji को। तो suji को हम अच्छे से यहाँ पर चला लेंगे, यानी हमें ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है इसे, थोड़ा सा ही मतलब करीबन फिफ्टी परसेंट इसको पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना हमें। तो देखिए अच्छे से ये बन चुकी है, आप देख पा रहे हैं। तो गैस को कर देंगे बंद। अब इसको हम एक थाली में कर लेंगे, यानी ठंडा होने के लिए अच्छे से फैला लेंगे यहाँ पर। और देखिए थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना क्योंकि फिर थोड़ी सर्दी है ना, तो ज़्यादा ठंडा हो जाए तो फिर गूंदेगा नहीं। तो ये हमें बिल्कुल एक आटे की तरह, जैसे कि हम गेहूं का आटा गूंदते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसको गूंदना है suji को, जैसे गेहूं का आटा लगाते हैं उसी तरीके से। तो देखिए लग रहा है ना एकदम बढ़िया सा आटा गूंद कर तैयार यहाँ पर हो चुका है। ऐसा नहीं लग रहा ना कि suji हो, बिल्कुल गेहूं के आटे की तरह एकदम सॉफ्ट हमारा डो बनकर तैयार हो चुका है। तो इधर मैंने एक चकला ले लिया है और एक बड़ी लोई काट ली है। तो देखिए इस तरीके से आप ये एक पेड़ा बना लिए, मतलब लोई की तरह एकदम बड़ा सा लेना है, थोड़ा छोटा नहीं लेना हमें। और अच्छे से इसे बेल लेंगे। देखिए यहाँ पर ना हमें तेल की ज़रूरत है लगाने की, ना ही सूखे आटे की। ये ऐसे ही बिल जाएगा, चिपकेगा बिल्कुल भी नहीं, ना ही हाथों में, ना चकले पे, कैसे भी नहीं, और ना ही टूटेगा ना फटेगा, बिल्कुल आराम से ये बिल जाएगा। तो देखिए मैंने एक रोटी की तरह इसको अच्छे से बेल लिया है, आप देख पा रहे हैं बड़े ही अच्छी तरीके से बिल चुका है। मैं उठा के दिखा रही हूँ आपको यहाँ, एकदम इतनी पतली इसकी लेयर बनकर तैयार हुई है और बड़ा ही प्यारा लग रहा है देखने में। तो अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर ले लेंगे एक फोक, यानी कांटे वाली चम्मच। तो ऐसे इसे हल्का सा दबाएंगे हम यहाँ पर, क्योंकि हमें इसमें एक डिज़ाइन देना है ना, एकदम बढ़िया सा नाश्ता हमें बनाना है। तो इस तरीके से आप भी इसको कर लीजिएगा। अब यहाँ मैंने एक दांते वाला यानी कांटे वाला जो चाकू होता है उस तरीके का ले लिया है। तो उससे क्या है, आसानी से और अच्छे से कट जाता है। अगर ना हो तो प्लेन चाकू भी ले सकते हैं।
तो इसे अच्छे से काट लेंगे यहाँ पर। तो देखिए इस तरीके से हम इसे उठाएँगे, यानी उल्टी शेप में ऐसे मोड़ेंगे, यानी जिधर डिज़ाइन बनाए वो ऊपर आना चाहिए हमारा। तो वो मैंने थोड़ा बड़ा बना के दिखाया था आपको, देखिए छोटे पीस में बना के दिखा रही हूँ यहाँ पर। इस तरीके का हमारा ये नाश्ता रेडी हो जाएगा। तो देखिए लग रहा है ना सुंदर सा, डिज़ाइन भी अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से हम छोटे छोटे पीस, यानी पहले लंबी शेप में काटेंगे, फिर ऐसे छोटे छोटे काट लेंगे और इसको ऐसे ही फोल्ड कर देंगे। पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही ये चिपक जाएगा, बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो देखिए हमारा यहाँ पर नाश्ता इतना सारा ये बनकर तैयार हुआ है। लग रहा है ना सुंदर से एकदम छोटे छोटे पीस। तो मैं यहाँ पर आपको उठाकर दिखा रही हूँ हाथ में, बिल्कुल भी थाली में भी नहीं चिपके हैं, ना ही हाथ में चिपके हैं। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, बच्चे भी खुश हो जाएँगे आपके एकदम अगर ये नाश्ता बनाकर खिलाओगे आप बच्चों को। तो चलिए इधर मैंने एक नॉन स्टिक की कढ़ाई ले ली है। आप चाहे तो एल्युमिनियम की, लोहे की या जो भी आपके पसंद हो उसमें आप बना सकते हैं। दो चमचा ऑयल डाला है, गैस को लो टू मीडियम रखा है। अब इसमें डाल दी है हमने प्याज, साथ में ही डाली हरी मिर्ची। अब इनको थोड़ा सा हम यहाँ पर सॉफ्ट होने देंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ में ही मैंने डाल दी यहाँ पर शिमला मिर्च, बंद गोभी और ब्रोकली। यहाँ पर सब्जी पूरी तरह से ऑप्शनल है, आपको जो सब्जी पसंद हो वो डाल सकते हैं। तो मैंने अब इसमें मटर भी साथ में यहाँ पर डाल रहे हैं। अगर आपको ब्रोकली वगैरह पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह आप फूल गोभी वगैरह ले सकते हैं या जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो वो इसमें डाल सकते हैं। पूरी तरह से ये ऑप्शनल है। तो सब्जियों को अच्छे से यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे। अब यहाँ पर ले लेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे पिसी हुई काली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी। अब यहाँ पे ले लेंगे हम नमक स्वाद अनुसार। अब इसको अच्छे से हम चला देंगे और पानी हमने इसमें नहीं डालना है क्योंकि सब्जियों का अच्छे से मॉइस्चर जो होता है वो इसमें निकल कर आ जाएगा। अब इसको यहाँ पर हम दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे। तो देखिए दो से तीन मिनट हो चुकी हैं, सब्जियाँ हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। आप भी देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं और वाकई में सब्जियों में से खुशबू आनी चालू हो गई है। अब इसमें डालेंगे लास्ट में हम यहाँ पर टमाटर, क्योंकि टमाटर तो आप भी जानते हैं बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, तो इसलिए हमने इसको बाद में डाला है। तो अच्छे से अब टमाटर डालने के बाद में इसको हम एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही चला देंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लिया है सोया सॉस। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा विनेगर, करीबन आधी छोटा चम्मच। और इधर ले लिए मैंने हरी वाली सॉस, यानी तीखी वाली जो होती है ना, वो वाली मैंने इसमें सॉस डाली है। अब थोड़ा सा पानी, करीबन एक चम्मच के बराबर मैंने इसमें पानी का यूज़ किया है, क्योंकि जब भी हम विनेगर वगैरह या कोई सॉस वगैरह डालते हैं तो थोड़ा सा पानी डालने से वो अच्छा से मिल जाता है। तो चलिए अच्छे से मिला लेते हैं।
अब इसमें डाल देंगे हम अपना नाश्ता, जो कि हमने suji से बनाया है। बहुत ही tasty healthy nashta हमारा बनकर रेडी होने वाला है ये, और बच्चे और बड़ों के लिए सभी के लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये सब्जियों से भी भरपूर है और suji यानी रवे से बना हुआ है, तो नुकसान तो बिल्कुल भी नहीं करेगा। बच्चे और बड़े के लिए, सबके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आप इसे सुबह भी नाश्ते में दे सकती हैं, शाम को भी दे सकती हैं, अपने बच्चों को स्कूल के लिए भी पैक कर सकती हैं। अगर कोई रिश्तेदार आ जाए तो उनको भी बनाकर खिला सकती हैं। तो भाई देखिए खुशबू बहुत अच्छी आ रही है वाकई में, कलर भी बड़ा प्यारा लग रहा है। आप कलर देख के ही समझ पा रहे होंगे कि ये नाश्ता कैसा बना, यानी ये suji वाला pasta जो है हमारा बनकर यहाँ पर रेडी हो चुका है, एकदम बिल्कुल फ्रेश फ्रेश बनाया है यहाँ पर। तो भाई देखिए यहाँ पर तो भूख लगने लगी है, तो अब डाल लेते हैं इसको हम यहाँ पर गर्मा गर्म प्लेट में एकदम। तो कर रहा है ना आपका भी मन, तो आप भी बनाइए और खाइए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। तो चलिए भाई आप भी खाइए मेरे साथ साथ, बनाइए और खाइए।